दोस्तों आज हम आपको बताएंगे आग के पत्ते के औश्यधिये वा स्वास्ते वर्दक फाइदें साथियों प्रकती ने हमें बहुत सी ऐसी चीज़े दी हैं जो हमारे आसपास मौजूद होती हैं परंतों उसकी जानकारी ना होने की वज़ा से हम उसके लाब नहीं उठा पाते हमारे आसपास बहुत से पेड़ पोधे होते हैं जो अम्रित गुणों से भरपूर हैं पर इसके बारे में अंजान होने के कारण हम उनसे दूर रहते हैं और सातियों ऐसे ही आग का पोधा होता है, जिसके चमतकारी लाव हमारे शरीर पर अपना विशेश असरद डालते हैं, आग का पोधा छोटा और छटेदार होता है, इसमें सफेद और बैंगनी रंग के फूल पाये जाते हैं, आग के सभी अंग, जड़, पत्ते, फूल और द के होते हैं, इसके सभी अंगों से सफेद दूद जैसा तरल पधारत निकलता है, जिसे आग का दूद कहते हैं, तो दोस्तों बताते हैं आपको आग के और शिदिय गुण, जो लोग गंजेपन से परेशान हैं, वो लोग आग के दूद को उस स्थान पर लगाएं, जहां ब इसको लगाने से इसके गुण आपको जलही राहत देने का काम करते हैं, सुर्योदे होने से पहले आग के दूद की तीन बूंदे बताशे में डाल कर खाने से बवासीर में लाब होता है, इसके अलावा बवासीर के मस्तों को काटने और दर्द को दूर करने के लिए इसके या पत्तों का उपयोग सिकाई के रूप में करने से राहत मिलती हैं, तुर्चा के किसी भी परकार के रोगों में आख विशेश रूप से उपयोगी होता है, आख की छाल को पानी में घिसकर परभावित भाग पर लगाएं, इससे तुर्चा रोग दूर होते हैं, यदि आ आख को खुझली अधिक हो, तो आख की छाल को नीम के तेल में घिसकर लगाएं, इससे खुझली दूर हो जाएगी, आख के आठ से दस पत्तों में चार से दस ग्राम काली मिर्च मिलाकर अच्छी तरह पीस कर, थोड़ी हल्दी मिलाकर, मनजन करने से दातों को मजबूती मि बस और काली मिर्च पीस कर मिलाएं, और छोटी छोटी गोलिया पना लें, दोस्तों इन गोलियों को खाने से खासी और हेजा रोग दूर होते हैं, तो दोस्तों ये हमने आपको बताएं, आख की स्वास्ते वर्दक वा औश्धिये पायें, हमें उम्मीद हैं हमारे दूरा दी गई ये जानकारी आपके लिए लाब दायक होगी, ऐसी ही जानकारिया हमापके लिए आगे भी लाते रहेंगे, आपसे निवेदन हैं कि आप हमारे मल्टी रोज लाइफ चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइप करें, और ज्यादा से ज्यादा और तक शेयर करें, ताकि एसी मात्पून जानकारिया आपके दुवारा और लोगों तक भी पहुंचती रहें, बाइ, टेक ए, बी हैपी, धन्यवाद